हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Libro Light पर। तो आज के वीडियो में हम कवर करेंगे दिसंबर 2019 का क्वेश्चन पेपर और देखेंगे कि एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उन्हें किस तरीके से सोल्व किया जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं हमारा क्वेश्चन पेपर। ये देखिए, ये है हमारा दिसंबर 2019 का क्वेश्चन पेपर और आप यहाँ देखेंगे तो लिखा हुआ है शिफ्ट 12। आप आगे देखेंगे तो आपको वो सारे क्वेश्चन दिखाई देंगे। ये देखिए, ये है हमारा पहला क्वेश्चन एस्ट्रोनॉटिकल कम्युनिकेशन, दूसरा है हमारा air conditioning of educational buildings, तीसरा क्वेश्चन है हमारा indoor amusement for children, fourth question is prevention of thefts in museums, fifth question is physiology of insects, sixth is symptoms of blood cancer and seventh and last question is role of library in society. तो इन सभी क्वेश्चंस को आज हम कवर करेंगे वन बाय वन। तो चलिए चलते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है एस्ट्रोनॉटिकल कम्युनिकेशन। ये है हमारा पहला क्वेश्चन एस्ट्रोनॉटिकल कम्युनिकेशन। तो यहाँ हमारे पास दो शब्द दिए गए हैं, फर्स्ट है एस्ट्रोनॉटिकल, दूसरा है कम्युनिकेशन। तो हम किसी भी शब्द के द्वारा अपना मेन क्लास फाइंड आउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जाएंगे एस्ट्रोनॉटिकल को लेकर रिलेटिव इंडेक्स में। अगर आपको मेन क्लास मालूम है तो आप डायरेक्ट भी जा सकते हैं। जैसे कि आप समझ सकते हैं कि एस्ट्रोनॉटिकल कम्युनिकेशन कहीं ना कहीं इंजीनियरिंग से रिलेटेड है और इंजीनियरिंग की हमारी जो क्लास होती है वो 600 से रिलेट करती है, जो कि होती है अप्लाइड साइंस की क्लास। तो चाहें तो आप समरी में जाके अपना नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट रिलेटिव इंडेक्स में जाकर अपना पर्टिकुलर वर्ड फाइंड आउट कर सकते हैं और अपना क्लास ले सकते हैं। तो हम एस्ट्रोनॉटिकल को लेकर जाएंगे रिलेटिव इंडेक्स में। ये देखिए, ये है हमारा रिलेटिव इंडेक्स और आप यहाँ नीचे देखेंगे आपको दिखाई देगा एस्ट्रोनॉटिकल इंजीनियरिंग और यहाँ टेक्नोलॉजी का नंबर लिखा हुआ है 629.47। तो ये हो गया हमारा एस्ट्रोनॉटिकल टेक्नोलॉजी का नंबर 629.47। इसे लेकर हम जाएंगे शेड्यूल में, जो कि होता है हमारा वॉल्यूम नंबर 2। ये देखिए, ये है हमारा 629.47 एस्ट्रोनॉटिकल इंजीनियरिंग का नंबर और आप इसके अंदर देखेंगे तो आपको यहाँ दिखाई देगा डॉट फोर सेवन थ्री, जो कि हमारा कम्युनिकेशन एंड ट्रैकिंग सिस्टम्स का नंबर। तो ये हो जाएगा हमारा कंप्लीट नंबर एस्ट्रोनॉटिकल कम्युनिकेशन का। Now let me tell you one thing, अगर आप यहाँ पीछे जाएंगे तो आपको यहाँ भी दिखाई देगा अनमैंड फ्लाइट के अंदर दिया गया है कम्युनिकेशन एंड ट्रैकिंग सिस्टम। ठीक इसी प्रकार मैंड फ्लाइट के अंदर भी आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगा कम्युनिकेशन एंड ट्रैकिंग सिस्टम, लेकिन हमारे क्वेश्चन में ये मेंशन नहीं किया गया है कि वो मैन फ्लाइट है या अनमैन फ्लाइट है। वहाँ सिंपल लिखा हुआ है एस्ट्रोनॉटिकल कम्युनिकेशन का। इसलिए कभी भी नंबर बनाते वक्त ध्यान रखिएगा कि आपका जो सब क्लास है वो किस मेन क्लास का पार्ट है, ठीक है। तो जैसे कि ये कम्युनिकेशन ट्रैकिंग सिस्टम जो यहाँ दिया गया है वो है dot four five man flight का नंबर। ठीक उसी प्रकार आप यहाँ देखेंगे तो आपको ये वाला जो कम्युनिकेशन ट्रैकिंग सिस्टम है जिसका नंबर डॉट फोर थ्री सेवन है वो दिया गया है डॉट फोर थ्री के अंदर, जो कि है अनमैन फ्लाइट का नंबर। अगर आप हमारे टाइटल को देखेंगे तो वो सिंपल एस्ट्रोनॉटिकल कम्युनिकेशन है और यहाँ six two nine dot four seven में एस्ट्रोनॉटिकल इंजीनियरिंग का नंबर है और उसके अंदर हमने लिया है कम्युनिकेशन एंड ट्रैकिंग सिस्टम्स का नंबर। तो ये हो जाएगा हमारा complete number six two nine dot four seven four three. देख लेते हैं इसका एनालिसिस नाउ। ये देखिए, ये है हमारा टाइटल नंबर वन। क्वेश्चन है हमारा एस्ट्रोनॉटिकल कम्युनिकेशन जो कि रिलाई करता है मेन क्लास सिक्स टू नाइन के अंदर, जो कि हमारा इंजीनियरिंग एंड अलाइड ऑपरेशंस का नंबर। उसमें आप देखेंगे एस्ट्रोनॉटिक्स का नंबर दिया गया है six two nine dot four, astronautical engineering का नंबर है six two nine dot four seven और उसके अंदर हमने लिया है कम्युनिकेशन एंड ट्रैकिंग सिस्टम का नंबर जो कि है six two nine dot four seven four three. Synthesis में आप डायरेक्टली लिख सकते हैं या फिर आप इस तरीके से लिख कर देख दिखा सकते हैं ताकि एग्जामिनर को ये ना लगे कि आपने चीटिंग किया है। तो ये हमारा मेन क्लास सिक्स टू नाइन, उसके बाद हमने ये सब क्लासेस लिए हैं और ये हमारा है फाइनल नंबर जो कि है six two nine dot four seven four three. Okay, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये है हमारा second question, air conditioning of educational buildings. और यहाँ हमारे पास दिए गए हैं दो शब्द, एक है हमारा एयर कंडीशनिंग और दूसरा है हमारा एजुकेशनल बिल्डिंग। तो यहाँ एयर कंडीशनिंग किसी भी इमारत में की जा सकती है, किसी भी बिल्डिंग्स में की जा सकती है। तो एजुकेशनल बिल्डिंग को हम लेकर जाएंगे एज अ मेन क्लास और उसे ढूंढेंगे रिलेटिव इंडेक्स में। तो चलिए चलते हैं एजुकेशनल बिल्डिंग्स को लेकर मेन क्लास में। यहाँ भी दो शब्द दिए गए हैं, एजुकेशनल और बिल्डिंग। आप चाहें तो किसी भी शब्द को लेकर अपना मेन क्लास ढूंढ सकते हैं। तो चलिए चलते हैं रिलेटिव इंडेक्स में। ये देखिए, ये है हमारा रिलेटिव इंडेक्स और उसमें एजुकेशनल का नंबर दिया गया है, लेकिन हमें लेना है उसमें बिल्डिंग्स का नंबर। और बिल्डिंग्स के अंदर आप देखेंगे लिखा हुआ है एयर कंडीशनिंग का नंबर और यहाँ आपको एयर कंडीशनिंग का डायरेक्ट नंबर मिल जाता है जो कि है six nine seven dot nine three seven.
इस तरीके से रिलेटिव इंडेक्स कभी-कभी हमारे बेनिफिशियल साबित होता है जब हमें डायरेक्ट नंबर मिलते हैं, लेकिन इसके बाद भी हमें एनालिसिस करके दिखाना होगा, इसलिए हमें मालूम होना चाहिए कि जो मेन क्लास है उसका टाइटल आखिर में है क्या। तो इसके लिए भी अभी हमें जाना होगा शेड्यूल में। तो चलिए चलते हैं। वैसे तो आपको आपका कंप्लीट नंबर मिल चुका है, लेकिन हमें एनालिसिस करके दिखाना होता है और आपको जानना भी चाहिए कि आखिर ये नंबर बना कैसे है। तो आप ये देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है सिक्स नाइन सेवन जो कि है हमारी मेन क्लास। आप इसमें आगे जाएंगे तो आपको यहाँ नेक्स्ट पेज पर दिखाई देगा एयर कंडीशनिंग का नंबर जो कि है डॉट नाइन थ्री। तो हमारा एयर कंडीशनिंग का नंबर हो जाएगा six nine seven dot nine three. आप इसे आगे देखेंगे तो आपको यहाँ आपको दिखाई देगा डॉट नाइन थ्री फाइव से डॉट नाइन थ्री एट में लिखा हुआ है in specific types of buildings. Instruction दी गई है add to base number six nine seven dot nine three the number following seven two nine in seven two five to seven two eight, for example air conditioning in hotels. और नंबर बनाया है six nine seven dot nine three eight five, जिसमें हमारा बेस नंबर है six nine seven dot nine three और एट फाइव लिया गया है होटल का नंबर। तो यहाँ हमें एजुकेशनल बिल्डिंग का नंबर लेने के लिए जाना पड़ेगा सिक्स टू फाइव से सेवन टू एट के बीच मेन क्लासेस में, ठीक है। और हमें नंबर लेना होगा और वो नंबर हमें ऐड करना होगा six nine seven dot nine three में, जो कि है हमारा बेस नंबर, जिसमें हमें सेवन टू को स्किप करना होगा क्योंकि वो हमें फॉलो करना है। ओके, तो चलते हैं सेवन टू फाइव से सेवन टू एट के बीच। ये देखिए, ये है हमारा सेवन टू सिक्स का क्लास। आप यहाँ देखेंगे आगे तो आपको दिखाई देगा सेवन टू सेवन का मेन क्लास, जिसके अंदर लिखा हुआ है school buildings and other buildings for educational and research purposes. तो ये हो जाएगा हमारा एजुकेशनल बिल्डिंग्स का नंबर जो कि है सेवन टू सेवन, लेकिन इसमें हमें क्या स्किप करना है सेवन टू। तो हमारा एजुकेशनल बिल्डिंग का नंबर हो जाएगा सेवन, जो कि हमें ऐड करना है बेस नंबर six nine seven dot nine three में, ठीक है। तो हमारा कंप्लीट नंबर हो जाएगा six nine seven dot nine three seven. चलिए चलते हैं, देखते हैं इसका एनालिसिस। ये देखिए, सेकंड टाइटल है हमारा air conditioning of educational buildings. Air conditioning का नंबर है six nine seven nine dot nine three. Specific types of building में जब हम गए और वहाँ इसके अंदर जो हमने इंस्ट्रक्शन रीड किया उसके बाद हमें नंबर लेना था एजुकेशनल बिल्डिंग का जो कि है सेवन टू सेवन। इन्हें जब हमने ऐड किया तो हमारा नंबर बन गया six nine seven dot nine three seven. तो यहाँ आपने नोटिस किया कि हमने दो मेन क्लासेस को ऐड किया है लेकिन इंस्ट्रक्शन के ज़रिए। तो इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना बेहद इंपॉर्टेंट होता है, इंस्ट्रक्शन के बिना आप अपना नंबर कभी नहीं बनाएंगे। और दो मेन क्लासेस को किस तरीके से ऐड किया है वो आज आपने देखा।
मुझे उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। तो चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट टाइटल पर। थर्ड क्वेश्चन है हमारा इंडोर एम्यूज़मेंट फॉर चिल्ड्रन। यहाँ हमारा मेन क्लास हो जाएगा एम्यूज़मेंट का, जिसे हम लेकर जाएंगे रिलेटिव इंडेक्स में। चाहें तो आप समरी की हेल्प से डायरेक्ट शेड्यूल में भी जा सकते हैं, कम्प्लीटली डिपेंड ऑन यू, लेकिन हम जाने वाले हैं रिलेटिव इंडेक्स में। ये देखिए, ये है हमारा रिलेटिव इंडेक्स और आप यहाँ देखेंगे तो आपको दिखाई देगा एम्यूज़मेंट, बट अनफॉर्चुनेटली यहाँ हमारा कोई भी इंडोर अम्यूज़मेंट का नंबर नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट पेज पर और यहाँ भी कोई भी इंडोर अम्यूज़मेंट का नंबर नहीं है, लेकिन आप यहाँ देखेंगे अम्यूज़मेंट्स के अंदर दिया गया है सी रिक्रिएशन। तो अब हम कहाँ जाएंगे? रिक्रिएशन में। तो चलते हैं रिक्रिएशन को ढूंढने। ये हमारा रिलेटिव इंडेक्स और यहाँ आप देखेंगे रिक्रिएशन का नंबर दिया गया है सेवन नाइन ज़ीरो। तो इसे लेकर हम जाएंगे शेड्यूल में। ये देखिए, ये हमारा seven nine zero recreational and performing arts, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ कुछ भी नहीं दिया गया है हमारे टाइटल से रिलेटेड एक्सेप्ट चिल्ड्रन। आप चाहें तो आप सेवन नाइन ज़ीरो को आगे एक्सप्लोर कर सकते हैं, लेकिन हम कुछ और भी कर सकते हैं, हम समरी में जा सकते हैं। ये देखिए, ये है हमारी दी आर्ट्स की समरी और आप यहाँ सेवन नाइन ज़ीरो में देखेंगे तो आपको दिखाई देगा seven nine three indoor games and amusements. तो जैसे कि मैंने पहले भी कहा, कम्प्लीटली डिपेंड करता है हमारे टाइटल पे कि हमें समरी से स्टार्ट करना चाहिए, रिलेटिव इंडेक्स से करना चाहिए या फिर शेड्यूल से डायरेक्ट करना चाहिए, और आपकी नॉलेज के ऊपर भी। ठीक है, सबसे पहले हम रिलेटिव इंडेक्स में गए, वहाँ हमें रिक्रिएशन का नंबर मिला, लेकिन उससे पहले हम एम्यूज़मेंट देख रहे थे, फिर हमें रिक्रिएशन में जाना पड़ा, फिर हमें शेड्यूल में जाना पड़ा। अगर हमने समरी को सबसे पहले देखा होता तो लाजमी है कि हमें हमारा डायरेक्ट नंबर मिल जाता, बट नो वरीज़, हमें हमारा नंबर मिल गया है इंडोर गेम्स का, जो कि है सेवन नाइन थ्री। अब इसी लेकर हम जाएंगे शेड्यूल में। ये देखिए, ये है हमारा seven nine three indoor games and amusements. आप उससे पहले आगे देखिए तो आपको मिलने वाला है एक बड़ा सा सरप्राइज़। और आप यहाँ देखिए डॉट जीरो वन नाइन के अंदर दिया गया है एक इंस्ट्रक्शन जो कि कहती है add to base number seven nine three dot zero one nine the number following seven nine zero dot one nine in seven nine zero dot one nine one two seven nine zero dot one nine six. और एग्जाम्पल है indoor games and amusement for children, जो कि हमारा टाइटल है।
See the magic here. तो आज हमने देखा किस तरीके से रिलेटिव इंडेक्स में हमें डायरेक्ट नंबर मिल सकता है, हमें डायरेक्ट नंबर मिल सकता है शेड्यूल में भी और कभी-कभी समरी में भी। जब फॉर एग्जांपल अगर हमारा क्वेश्चन सिर्फ हायर एजुकेशन है तो उसका नंबर होता है 378, वो नंबर आप अगर समरी में देखते हैं तो आपको डायरेक्ट मिल जाएगा। Now the question is how we can make this number, because यहाँ सिर्फ हमारे पास एग्जाम्पल है, लेकिन अगर यहाँ पे चिल्ड्रन की जगह कुछ और होता तो लाजमी है कि ये नंबर हमारा सही नहीं होता। तो हमें यह जानना है कि ये नंबर कैसे बना है। तो आप अगर सेम इंस्ट्रक्शन को देखें और उसे फॉलो करें तो आपको आपका नंबर बनाना आ जाएगा। जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है add to base number seven nine three dot zero one nine, तो ये है हमारा मेन क्लास और उस नंबर में हमें इन seven nine zero dot one nine one से seven nine zero dot one nine six से जो भी नंबर लेना है वो नंबर में से इस नंबर को स्किप करना है और आगे का जो भी नंबर होगा उसको हमारे बेस नंबर में ऐड करना है। तो हमें कहाँ जाना होगा, सेवन नाइन जीरो से वन नाइन वन से seven nine zero dot one nine six के बीच में। तो चलिए चलते हैं सेवन नाइन जीरो की क्लास में। ये देखिए, ये है हमारा सेवन नाइन जीरो और यहाँ हमें आना है वन नाइन वन से वन नाइन सिक्स के बीच। तो आप यहाँ देखेंगे आपको दिखाई देगा वन नाइन वन और हमें जाना है वन नाइन सिक्स के बीच में, लेकिन हमें यहाँ हमारा नंबर मिल जाता है जो कि है dot one nine two two. ये है हमारा चिल्ड्रन का नंबर। तो हमारा जो मेन क्लास है वो है seven nine three dot zero one nine और उसमें हमें ऐड करना है चिल्ड्रन का नंबर, लेकिन हमें स्किप क्या करना है seven nine zero dot one nine, तो हमें ऐड करना होगा सिर्फ डबल टू। तो हमारा कंप्लीट नंबर हो जाएगा seven nine three dot zero one nine two two. शायद आपको याद हो जब हम रिलेटिव इंडेक्स से नंबर लेकर आए थे, हम इसी मेन क्लास में आए थे जो कि हमारा seven nine zero recreational and performing arts का class. So can you see this magic, हमें वापस नहीं आना पड़ा। ओके, एनालिसिस देख लेते हैं हमारे क्वेश्चन का। टाइटल थ्री है हमारा indoor amusement for children. Indoor amusement का नंबर है सेवन नाइन थ्री। उसमें हमने स्पेसिफिक क्लास ऑफ पीपल में जाकर इंस्ट्रक्शन को रीड किया जो कि उसका नंबर है seven nine three dot zero one nine और चिल्ड्रन का नंबर है seven nine zero dot one nine two two. जब हमने अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शन इन्हें ऐड किया तो हमारा नंबर बन गया seven nine three dot zero one nine two two. क्योंकि हमारा जो चिल्ड्रन का नंबर है उसमें से हमें seven nine zero dot one nine को स्किप करना था, राइट। तो ये है हमारा कंप्लीट नंबर। अब चलते हैं टाइटल नंबर फोर पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा prevention of thefts in museum. I am telling you, be ready for the next magic. So we have two words here, prevention, thefts. हम चाहें तो प्रिवेंशन को ढूंढ सकते हैं, चाहें तो थेफ्ट्स को ढूंढ सकते हैं रिलेटिव इंडेक्स में। तो हम जाएंगे थेफ्ट्स को लेकर रिलेटिव इंडेक्स में। ये देखिए, ये हमारा रिलेटिव इंडेक्स। आप इसे आगे देखेंगे तो आपको दिखाई देगा थेफ्ट लिखा हुआ यहाँ पर। मैंने आपको बोला था कुछ मैजिक होने वाला है, लेकिन यहाँ कुछ उल्टा हो गया, बैड लक। तो थेफ्ट के आगे लिखा हुआ है सी लॉसैनी, तो हम जाएंगे लॉसैनी को ढूंढने रिलेटिव इंडेक्स में। ये आ गए हम रिलेटिव इंडेक्स में लॉसैनी को ढूंढने। आपको लग रहा होगा कि आपको मेरी बातों पर ट्रस्ट नहीं करना चाहिए, I say anything, but now wait for the magic. ये देखिए, ये है हमारा लॉसैनी और उसमें आपको दिखाई देगा प्रिवेंशन म्यूजियोलॉजी, जिसका नंबर दिया गया है zero six nine dot five four, और ये है हमारा complete number of prevention of thefts in museums का। तो आपने देखा कि इस क्वेश्चन पेपर में अभी तक हमें तीन ऐसे क्वेश्चन मिल चुके हैं जहां हमें डायरेक्ट नंबर मिला है। हालांकि हमें शेड्यूल में जाना होगा, तो चलिए चलते हैं शेड्यूल में। ये देखिए, ये हमारा ज़ीरो सिक्स नाइन जो कि है म्यूजियोलॉजी का नंबर, म्यूजियम साइंस। हो सकता है कि कुछ बच्चों ने इसे दी आर्ट्स में ढूंढा होगा क्योंकि वहाँ पे म्यूजियम लिखा हुआ है, या फिर प्रिवेंशन से अपना, अ, क्लास को फाइंड आउट करने की कोशिश की हो। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ भी हम मतलब कितना अलग मेन क्लास में जाकर आए हैं। ठीक है, आप आगे देखिए तो आपको यहाँ दिखाई देगा डॉट फाइव फोर के अंदर prevention of thefts and identification of forgeries. तो ये नंबर हो जाएगा हमारा prevention of thefts in museums का, जो कि है zero six nine dot five four. इसका एनालिसिस देख लेते हैं। ये देखिए, हमारा टाइटल फोर है prevention of thefts in museums. Museology का नंबर है zero six nine, prevention of thefts का नंबर है zero six nine five four, और यही है हमारा कंप्लीट नंबर। इसमें हमने कोई भी एक्स्ट्रा नंबर ऐड नहीं किया है क्योंकि ये हमारी मेन क्लास के अंदर सब क्लास दी गई है। ठीक है, तो लिखने का तरीका सिंपल है, इसमें आपको कुछ भी एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है। चलते हैं हमारे नेक्स्ट टाइटल पर। It's going to be interesting, let me tell you first. So fifth question है हमारा physiology of insects. So here we have two word, physiology and insects, and we can go with any one. So I would like to go with insects. ये देखिए, ये है हमारा इंसेक्ट और उसके अंदर दिया गया है कल्चरिस्ट्स, वैक्सीज और कुछ अदर क्लासेस, और उसके नीचे लिखा हुआ है इंसेक्टा। आप इंसेक्टा में आगे देखेंगे तो आपको यहाँ नंबर मिलेगा जूलॉजी का, जो कि है five nine five dot seven. और ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि इंसेक्ट्स जूलॉजी का पार्ट होता है, राइट। तो चलते हैं five nine five dot seven को लेकर शेड्यूल में। ये देखिए, ये हम आ गए हैं शेड्यूल में और यहाँ आप देखेंगे फाइव नाइन फाइव और उसके अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा डॉट सेवन पर इंसेक्टा। आप यहाँ नीचे जाएंगे तो आपको दिखाई देगा general principles dot seven zero one से डॉट सेवन जीरो एट के अंदर, और यहाँ दी गई है इंस्ट्रक्शन। इंस्ट्रक्शन कहती है add to base number five nine five dot seven zero the number following five nine one in five nine one dot one to five nine one dot eight. और एग्जाम्पल है मॉर्फोलॉजी, जिसका नंबर दिया गया है five nine one five nine five dot seven zero four. तो हमारे यहाँ बेस नंबर हो जाएगा five nine five dot seven zero और उसमें हमें जो हमारा जनरल प्रिंसिपल ऐड करना है वो हमें करना है फाइव नाइन वन की मेन क्लास में जाकर, ठीक है। और हमें उसमें स्किप करना होगा फाइव नाइन वन। तो चलते हैं फाइव नाइन वन में। ये देखिए, ये है हमारा फाइव नाइन वन जूलॉजी और उसमें हमें जाना है डॉट वन में, और यहाँ आपको five nine one dot one के अंदर दिखाई देगा फिजियोलॉजी ऑफ एनिमल्स। तो हमारा फिजियोलॉजी का नंबर हो जाएगा डॉट वन, क्योंकि हमें फाइव नाइन वन को स्किप करना है। तो हमारा जो बेस नंबर है वो है हमारा five nine five dot seven zero और उसमें हमें ऐड करना है फिजियोलॉजी जो कि है कि वन, तो हमारा नंबर हो जाएगा five nine five dot seven zero one. चलते हैं एनालिसिस देखने इसका। ये देखिए, ये हमारा टाइटल नंबर फाइव जो कि है फिजियोलॉजी ऑफ इंसेक्ट्स। इंसेक्ट्स का नंबर या फिर इंसेक्टा का नंबर हमने देखा है five nine five dot seven. उसमें हमें इंस्ट्रक्शन फॉलो करने के लिए बोला गया जनरल प्रिंसिपल्स ऐड करने के लिए इस नंबर के अंदर, और वहाँ जाकर हमने फिजियोलॉजी में गए और वहाँ हमने नंबर लिया फिजियोलॉजी का five nine one dot one, जिसमें से हमें फाइव नाइन वन को स्किप करना था, तो हमारा फिजियोलॉजी का नंबर है सिर्फ वन और हमारा बेस नंबर था five nine five dot seven zero. तो ये हो जाएगा हमारा कंप्लीट नंबर five nine five dot seven zero one. मुझे उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा और नेक्स्ट क्वेश्चन इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिम्टम्स ऑफ ब्लड कैंसर। तो चलते हैं सबसे पहले रिलेटिव इंडेक्स में कैंसर को ढूंढने। ये है हमारा रिलेटिव इंडेक्स, जैसा कि आप सब जानते हैं। यहाँ देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कैंसर्स का नंबर और उसके सामने लिखा हुआ है सी मैलिग्नेंट न्यूप्लाज्म। तो चलते हैं मैलिग्नेंट को ढूंढने रिलेटिव इंडेक्स में। ये देखिए, यहाँ दिया गया है मैलिग्नेंट और उसके अंदर कॉलेरिया के अंदर दिया गया है मेडिसिन, लेकिन हमें ये नंबर नहीं लेना है, ठीक है। हम यहाँ आगे जाएंगे तो आपको दिखाई देगा न्यूप्लाज्म और उसमें जनरल मेडिकल का नंबर दिया गया है six one six dot nine nine four.
तो इसे लेकर हम जाएंगे शेड्यूल में। ये हमारा सिक्स वन सिक्स और उसमें हमें देखना है डॉट नाइन नाइन फोर और उसके अंदर आप देखेंगे तो आपको दिखाई देगा dot nine nine four one eight में लिखा है ऑफ ब्लड। तो ये हो जाएगा हमारा ब्लड कैंसर। आप यहाँ देखेंगे आपको एक साइन दिखाई देगा। इस साइन का मतलब है कि अगर आपको क्वेश्चन में कुछ ऐड करना है, जैसे कि हमारे क्वेश्चन में दिया गया है सिम्टम्स, तो अगर हमें वो ऐड करना है या कुछ और ऐड करना है तो उसके लिए हमें फॉलो करना होगा सिक्स वन एट डॉट वन से सिक्स वन एट डॉट एट के अंदर दी गई इंस्ट्रक्शन को। तो अब हमें जाना होगा यहाँ सिक्स वन एट में। ये देखिए, ये हम आ गए हैं सिक्स वन एट में। आप यहाँ देखेंगे बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, जैसे कि है स्टैंडर्ड सब डिवीज़न अगर हमें ऐड करना है, जो कि हमें नहीं करना है, microbiology, preventive measures, surgical therapy, therapy, drug therapy, other therapies. तो हमें कोई थेरेपी तो नहीं करनी है, it is just simple symptoms, तो हमें उसका नंबर चाहिए। तो उसके लिए हम जाएंगे यहाँ सिक्स वन सिक्स डॉट वन से सिक्स वन सिक्स डॉट नाइन के अंदर। तो चलिए चलते हैं सिक्स वन सिक्स में। हम आ गए हैं सिक्स वन सिक्स डॉट वन से सिक्स वन सिक्स डॉट नाइन में। आप यहाँ देखेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें दिखाई देगी, for example philosophy and theory, miscellany, standard sub division का नंबर अगर आपको ऐड करना है, लेकिन यहाँ कहीं भी सिम्टम्स नहीं हैं। आप यहाँ देखेंगे नेक्स्ट पेज पर तो आपको कुछ दिखाई देगा, preventive measures, therapy, drug therapy, other therapies, pathology. तो सच एज सिम्टम्स तो यहाँ नहीं है, लेकिन अगर आप जीरो सेवन में जाएंगे तो आपको आपका सिम्टम्स का नंबर मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ एग्जांपल दिया गया है डायग्नोसिस। तो चलते हैं six one six dot zero seven one से six one six dot zero seven nine में, और उसमें हमें स्किप करना होगा six one six dot zero seven. ये देखिए, ये है हमारा जीरो सेवन पैथोलॉजी और यहाँ उसके एग्जाम्पल दिए हैं। आप यहाँ आएंगे डॉट जीरो सेवन टू में तो आपको दिखाई देगा सिम्टोमेटोलॉजी और उसमें एग्जाम्पल दिए गए हैं एक एंड पेन्स, फीवर्स, नेक्रोसिस। तो ये है हमारा सिम्टम्स का नंबर। अगर आपको इंटरप्रिटेशन ऑफ सिम्टम्स देखना था तो आपको जाना होता जीरो सेवन फाइव में, लेकिन हमें सिर्फ सिम्टम्स लेना है, उसका एक्सप्लेनेशन नहीं चाहिए, तो हम जीरो सेवन टू को लेंगे सिम्टम्स का नंबर। तो यहाँ हमारा नंबर हो जाएगा six one six dot nine nine four. ये है हमारा ब्लड कैंसर का नंबर। जीरो सेवन टू हमने लिया है हमारा सिम्टम्स का नंबर।
जिसमें हमारा जीरो सेवन है पैथोलॉजी का नंबर और हमने जीरो सेवन को स्किप किया है और वहाँ से लिया है सिम्टम्स के लिए सिर्फ टू, ठीक है। तो हमारा कंप्लीट नंबर हो जाएगा six one six dot nine nine four one eight zero seven two. तो ये है हमारा टाइटल नंबर सिक्स जो कि है सिम्टम्स ऑफ ब्लड कैंसर। तो जितनी भयावह यह बीमारी होती है, ठीक उसी प्रकार से उतनी ही मुश्किल के साथ हमने ये नंबर बनाया है, बहुत सारी क्लासेस के अंदर जाकर बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर कर। लेकिन अगर आप इस क्वेश्चन को अच्छे से देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि किस तरीके से नंबर्स बनाया जाता है, ठीक है। और यह क्वेश्चन पेपर का ही क्वेश्चन है तो आप इसको स्किप नहीं कर सकते हैं। तो देखते हैं इसका एनालिसिस। तो मेडिकल साइंस का नंबर है हमारा सिक्स वन ज़ीरो, ब्लड कैंसर का नंबर उसमें हमने लिया है six one six dot nine nine four one eight. इसमें हमने इंस्ट्रक्शन फॉलो किया था, आपने एक साइन देखा होगा, वहाँ गए हम, फिर वहाँ से जाकर हम पैथोलॉजी में गए, उसके बाद पैथोलॉजी में जाकर सिम्टम्स में गए और वहाँ हमने सिम्टम्स का नंबर लिया six one six dot zero seven two और यहाँ हमारा कंप्लीट नंबर हो जाता है six one six dot nine nine four one eight zero seven two, ठीक है। तो इस क्वेश्चन पेपर का ये सबसे टफ क्वेश्चन था, उसका नंबर बनाना आसान नहीं था। अगर आपको इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं करना आता है तो ये नंबर बनाना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टाइटल पर, और वो आसान है, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन है हमारा रोल ऑफ लाइब्रेरियन सोसाइटी। वैसे आप में से कितने लोगों को मालूम है कि library साइंस का नंबर ज़ीरो टू ज़ीरो होता है? अगर नहीं मालूम है तो मालूम होना चाहिए, आखिर आप library साइंस के स्टूडेंट्स हैं। तो इसके लिए हमें रिलेटिव इंडेक्स में जाने की ज़रूरत नहीं है, समरी में जाने की ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्ट जाएंगे शेड्यूल में। ब्लड कैंसर वाले क्वेश्चन ने हमारा बहुत सारा टाइम कंज्यूम किया है, अब हम अपने टाइम को बचाएंगे। तो चलते हैं डायरेक्ट शेड्यूल में। ये देखिए, ये है हमारा zero to zero library and information science, और आप इसमें आगे देखेंगे तो आपको यहाँ दिखाई देगा zero to one library relationships. यहाँ रिलेशनशिप्स शब्द देखकर आपको कुछ याद आ रहा होगा, और जो लोग सिंगल हैं उनको दुख हो रहा होगा, बट क्या कर सकते हैं, आपको यहाँ झेलना पड़ेगा। चलते हैं, इसे आगे देखेंगे। हाँ, नेक्स्ट पेज पर दिया गया है डॉट टू, जिसके सामने लिखा हुआ है लाइब्रेरीज एंड कम्युनिटी, और इसमें आप देखेंगे educational role, cultural role, informational role. तो जिसका मतलब क्या हुआ कि कहीं ना कहीं सोसाइटी से रिलेट करता है। तो ये हमारा कंप्लीट नंबर हो जाएगा ज़ीरो टू वन डॉट टू। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि रिलेटिव इंडेक्स में भी इसका डायरेक्ट नंबर दिया गया है, आप उसे खुद देखिएगा। तो ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन, इसका एनालिसिस देख लेते हैं जल्दी से।
ये देखिए, ये हमारा टाइटल नंबर सेवन जो कि है role of library in society. Library information science का नंबर होता है zero two zero, library relationships का नंबर है ज़ीरो टू वन, उसमें लाइब्रेरीज एंड कम्युनिटी का नंबर है zero two one dot two. तो ये है हमारा नंबर, ठीक है। मुझे उम्मीद है आज के क्वेश्चंस आपको बेहद डिफरेंट लगे होंगे, लेकिन आपको मज़ा भी आया होगा क्योंकि ये पहले की तरह बेसिक क्वेश्चंस नहीं हैं, जैसे कि आपको लगता था कि मेन क्लास लेंगे, टेबल्स को ऐड करेंगे और हमारा नंबर कंप्लीट। यहाँ बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि हमारी अंडरस्टैंडिंग क्या है, डिपेंड करता है कि हम इंस्ट्रक्शन को कितने अच्छे से फॉलो कर सकते हैं। तो all the best for your exams. I hope this video will help you in your exams. So that's it for today. So thank you for the watching the complete video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, हंसते रहिए और पढ़ते रहिए।